Hello my dear CMA inter students, this side Professor Harsh Agarwal from Akash Agarwal classes. आज आपका पेपर नंबर सिक्स फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पेपर हुआ था। पेपर बहुत ज्यादा इजी आया था। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, जो बच्चे लोगों ने आज पेपर दिया है, जो लोग नर्वस है, सर हमको पता नहीं है हमारे एमसीक्यूज के आंसर राइट है या रॉन्ग है, हमको थोड़ा डर लगता है, तो मैं आपको बोलूंगा जितने भी कमजोर दिल वाले बच्चे हैं प्लीज आप ये वीडियो मत देखना। ये वीडियो आप एग्जाम्स के बाद, जब आप एक बार सारे एग्जाम्स दे देते हो उसके बाद देखना, चिंता करने की कोई बात नहीं है। आप लोगों को अपने नेक्स्ट पेपर के लिए प्रिपेयर करना है। मुझे बहुत सारे बच्चों का रिक्वेस्ट था, सर प्लीज हमको एमसीक्यू सॉल्विंग बता दीजिए, हमको ये क-, मतलब हमको ये श्योर हो जाएगा कि हम पास हो रहे हैं या नहीं है। इसीलिए मैं आप सबके लिए लेके आ रहा हूं MCQ discussion of paper number six financial accounting. वापस से बताऊंगा, पेपर बहुत ज्यादा इजी था। मतलब जितने अपने लाइव स्ट्रीमिंग वाले बच्चे, आप सबको पता रहेगा, जो जो पॉइंट हमने क्लास में कवर किए थे वही सारे पॉइंट सक्सेस मैराथन के पॉइंट्स आपको याद रहेंगे, तो आपको आराम से आराम से मतलब कोई दिक्कत रहने का कुछ काम ही नहीं है। एकदम इजी इजी आपका क्या था, पेपर आया था। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ पेपर नंबर सिक्स फाइनेंशियल अकाउंटिंग का ये सजेस्टेड आंसर है। सबसे पहले जितने भी मैं आपको एमसीक्यूज के आंसर बताऊंगा हमारे अकॉर्डिंगली आंसर होने चाहिए, मैं आपको उसके आंसर्स बता रहा हूं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से। सिलेक्ट द करेक्ट इक्वेशन। कौन सा करेक्ट इक्वेशन रहने वाला है? अगर आपने ध्यान से पढ़ा रहेगा, owners equity plus outside liabilities, जिसको हम लोग बोलते हैं capital plus liabilities is equal to what, asset. Option number B रहेगा आपका सबसे पहला आपका करेक्ट आंसर। एकदम सिंपल सिंपल था, फंडामेंटल्स ऑफ अकाउंटिंग से सवाल आया था। Cash in hand always have debit balance, cash in hand always have debit balance. Cash में कभी नेगेटिव बैलेंस हो सकता है क्या? नहीं बच्चे लोग, एकदम एकदम सिंपल। एस वन का पहला सवाल पूछ लिया था भाई साहब कि बताओ आपके फंडामेंटल्स आपके क्या रहने वाले हैं, कौन से कौन से फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस है। अगर आपको पता रहेगा तो सर गोइंग कंसर्न है, कंसिस्टेंसी और अक्रूअल है। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा, ए। एकदम बेसिक सा सवाल आपको पहले पूछ लिया था। Choose the correct statement. Error of principle does not affect the trial balance. Sir वो अफेक्ट करता नहीं है। आपको सुनना क्या बोला है, आपको करेक्ट करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। क्या बताना है, correct statement. Error of principle अगर आपका रहा तो आपका ट्रायल बैलेंस अग्री होने वाला है, हमने पढ़ा हुआ है। कंपेंसेटिंग एरर्स रहा फिर भी क्या होने वाला है, अग्री होने वाला है। आपको बोला है करेक्ट स्टेटमेंट, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा रहेगा तो ऑप्शन नंबर क्या रहेगा इसका, ए, क्योंकि ये वाला आपका ऑप्शन फॉल्स है, वन साइडेड एरर वाला फॉल्स है, एंड एरर ऑफ कास्टिंग भी कौन सा है आपका, फॉल्स, क्योंकि error of casting is not an error of what, principle. एकदम सिंपल सिंपल सी पॉइंट है। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो पहले चार एमसीक्यूज तो बेसिक बहुत सिंपल थे। आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के ऊपर। एकदम सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछा था यार, फाइनल अकाउंट्स के ऊपर सवाल पूछता है आपका इंस्टीट्यूट। आपको बोला गया था calculate sales from the following details.
ओपनिंग स्टॉक दिया है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दिया है, क्लोजिंग स्टॉक दिया है, डायरेक्ट एक्सपेंसेस दिया है एंड जीपी दिया है। You have to find out the correct sales. बच्चे ने क्वेश्चन पढ़ा रहेगा तो ठीक से मार्क किया रहेगा। अगर उनको पता रहेगा COGS plus profit is equal to what, sales, तो सीओजीएस मेरा कितना है सर 30,000, मेरा प्रॉफिट कितना है 1500, आंसर कितना आएगा 31,500। ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है बी। एकदम सिंपल सिंपल सा इसका जवाब था। क्वेश्चन नंबर 5 तो मतलब इतना बेसिक था, अगर जो बच्चा पढ़ा रहेगा क्वेश्चन मतलब उसका एमसीक्यूज। और जरूर आप लोग जब ये सोल्यूशन देखने वाले हो, जितने भी बच्चे लोग, वापस से बोलूंगा, जितने भी कमजोर दिल वाले, वो प्लीज ये लेक्चर मत देखना, आप बाद में एग्जाम के बाद देख सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपका पेपर कैसा था। दूसरा, आप कितने मार्क्स सिक्योर कर रहे हो वो भी मुझे बताना in the comment section. Sir आगे क्वेश्चन नंबर 6 के पास जाएंगे हम लोग। Mister P issued cheques worth 15,000, 15,000 के चेक इशू किए in March 2024, out of which 10,000 only were presented for the payment. 15 में से 10,000 की चेक क्या हुआ है प्रेजेंट। अगर आपको याद रहेगा रेगुलर लेक्चर में कैश बुक पासबुक किया था, चेक इशू किया, कैश बुक का बैलेंस नीचे गया 15,000 से, यहाँ पे 10,000 से ही गया। स्टार्टिंग पॉइंट आपका कैश बुक है तो 5,000 से ऐड होएगा। ऑप्शन नंबर सी, एकदम सिंपल था। क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर, मतलब यहां तक अगर आपने सही किया रहेगा तो 12 मार्क्स यहां तक ही सिक्योर हो गए आपके। Sir second hand car purchase किया for 2 lakhs excluding inner initial repairs cost आपका 50,000, तो 2 लाख प्लस 50,000 कितना आएगा आपका 2,50,000। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, आपने उसको 1 लाख में बेच दिया आफ्टर 2 इयर्स, अगर आपके पास कैलसी रहेगा 2,50,000, आप डेप्रिसिएशन चार्ज करो 20% ऑन डब्ल्यूडीवी, लेस करो 20%, लेस करो 20%, दो दो बार आपको 20% माइनस करना है तो आपका आंसर आएगा 1,60,000। आपने 1,60,000 का एसेट बेच दिया 1 लाख में, तो आपका अमाउंट कितना बचा, लॉस रहेगा with the amount of 60,000। Loss कितना रहने वाला है बच्चे लोग, 60,000 आपका क्या रहने वाला है, लॉस रहने वाला है। एकदम सिंपल सवाल था सर। उसके बाद X draw a bill of exchange, ये क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चों ने गलती किया रहेगा। Exchange of Y on 20% payable on 3 months. On the due date, Y could not make the payment and requested to renew a fresh bill for 3 months at 12% interest. The amount of fresh bill will be. आपको बोला इतना नया बिल का यहाँ पे ना 12% दिया है, not per annum, per annum नहीं दिया है, तो ये बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज हो गया रहेगा और उन्होंने गलती से कोई आंसर गलत मार्क कर दिया रहेगा। 20,000 तो अमाउंट है ही, प्लस 20,000 इंटू 12% कितना आएगा आपको देखना पड़ेगा। कैलसी पे अगर करोगे तो आएगा 2,400, तो 20,000 प्लस 2,400 आपका अमाउंट रहेगा 22,400। बहुत सारे लोगों ने छोटी-छोटी गलतियां करके इसको क्या रहेगा 20,600। चिंता करने का बात नहीं है, एक एमसीक्यू गलत हुआ कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमने बाकी सारे एमसीक्यू तो राइट किए रहेंगे। Choose the odd one out, आपको बताना है कि गुडविल का कौन सा मेथड नहीं है। प्रीमियम एक मेथड होता है, रिवैल्यूएशन एक मेथड होता है, विदाउट रेजिंग द गुडविल एक मेथड होता है, रिवैल्यूएशन ऑफ अनरिकॉर्डेड एसेट रहता है क्या? नहीं। नाइन्थ का ऑप्शन क्या रहेगा? Option number D.
फिर मैं अगर आप जाऊंगा, सर यार ये तो आपके इंस्टीट्यूट के मॉडल का क्वेश्चन है रे, operating lease is a which contract, recoverable contract, recoverable contract, option number A, एकदम सिंपल सिंपल सा जवाब था इसका। Sir which of this following statement is false, ये फॉल्स वाले में आपको दिमाग चलाना पड़ेगा। Salvage stock mean stock save during the accident, एकदम सही पॉइंट है sir. Unusual items and defective items are separate under insurance, नहीं यार हम तो एक नॉर्मल का बनाते हैं, दूसरा एबनॉर्मल का बनाते हैं। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा, बी। रेगुलर लेक्चर में बहुत डिस्कशन कर रखा है इसके ऊपर बच्चे लोग, और वही सवाल आपके इंस्टीट्यूट ने पूछ लिया था। मतलब अगर आप देखोगे तो पहले 11 क्वेश्चन तो एकदम बेसिक सवाल थे, आप आराम से 22 मार्क्स सिक्योर कर सकते थे यहाँ से, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका एक गलत है, दो गलत है, आप लोगों का पेपर ओवरऑल बहुत ईजी आया था। मुझे बहुत सारे बच्चों, बहुत सारे बच्चे लाइव स्ट्रीमिंग के, रिकॉर्डिंग वाले, हमारे सक्सेस बैच के बच्चे लोग, उन्होंने मैसेज किया है सर बहुत ईजी पेपर था, एकदम ईजी ईजी पेपर आया था। अगर आपको याद रहेगा sir A B and C are three partners, profit sharing ratio दिया है three is to two is to one, आपका बी रिटायर्स हुआ, what will be the gaining ratio है three is to two is to one है, तो बेसिकली बी छोड़ के चला गया। आपको याद रहेगा आपका रेशियो कितना रहेगा थ्री इज टू वन। अगर कोई बच्चा सॉल्व करना चाहता है sir old new minus old करना चाहते हो तो, तो फिर भी कर लो, आपका फिर भी आंसर सेम आएगा थ्री इज टू वन। किसी बच्चे को अगर सॉल्व करना है ना तो अगर वो करता रहेगा न्यू माइनस ओल्ड, उसका न्यू रेशियो कितना होएगा थ्री बाय फोर ए के लिए, और उसका ओल्ड रेशियो कितना आएगा थ्री बाय सिक्स, और यहाँ पे बी के लिए कितना आएगा वन बाय फोर माइनस आपका हो जाएगा वन बाय सिक्स। इससे आप आराम से सॉल्व कर दो, डिनोमिनेटर इक्वल कर दो, आपको आंसर मिलेगा into six into four into four into six, तो थ्री सिक्स दा eighteen minus twelve upon twenty four, यहाँ पे into six into four into six into four, तो six minus four upon twenty four, तो यहाँ पे सिक्स बाय ट्वेंटी फोर, यहाँ पे two by twenty four, six is to two that is equal to three is to one. Option number क्या सही रहेगा आपका, ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर रहेगा आपका। Goods are transfer from department X to department Y, यार ये तो हमने बहुत सारे सम्स किए इसके regarding, at a price so as to include a profit of 33.33 on cost. If the value of the closing stock of department is 18,000 then the amount of stock reserve will be, तो सौ रुपए 133.33 और ये आपका आ जाएगा 18,000। सिंपल सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे आपको यहाँ पे अमाउंट दिखेगा 13,500, डिफरेंस आएगा आपका कितना 4,500। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा आपका बी। अनरियलाइज प्रॉफिट का सवाल पूछ लिया था आपको, स्टॉक रिजर्व निकालना था आपको और कुछ भी नहीं करना था। यार ये तो ना हमने बहुत सारे सवाल इसके रिगार्डिंग सॉल्व किए थे। Income statement of charitable institution is known as income and expenditure account.
Contingent liabilities will be appearing in what? As a note in the what? Balance sheet. As a note in the what? Balance sheet. Contingent liability कैसे अपीयर करेंगे? As a note in the balance sheet. ये आपके 15 एमसीक्यूज के सवालों के जवाब थे, एकदम सिंपल सवाल थे। मेरे को चैट बॉक्स में हर एक बच्चे ने बताना चाहिए कि कितने आपने मार्क्स सिक्योर किए और कितने मार्क्स आपने सिक्योर नहीं किए। यानी कि आपने 30 में से 28 राइट थे, 28 मार्क्स सिक्योर कर रहे हो, 26 कर रहे हो, क्या पूरे 30 कर रहे हो। उसके अलावा अगर मैं आपका ओवरऑल पेपर बताऊं, ये आपका सिंपल सिंपल डिप्रिसिएशन का सवाल पूछ लिया था आपको। देन अगर आप लोग नीचे जाओगे, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स का क्वेश्चन आया था, बहुत सेम टाइप के क्वेश्चंस हमने क्लास में कर रखे थे, वही टाइप का क्वेश्चन आ गया था आपका। फिर उसके बाद ये आपका एकदम सिंपल सिंपल कंसाइनमेंट का आपका सवाल आ गया था। मतलब अगर आप देखोगे क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3 तो आपके पूरे पूरे फाउंडेशन वाले टॉपिक्स थे। देन ये आपका हायर परचेस वाला सम आ गया था। हायर परचेज जो मैंने आपको सक्सेस बैच में कराया रहेगा, अगर आपने वो अटेंड किया रहेगा डेफिनेटली ये क्वेश्चन आप अटेंड करके आए रहेंगे। अगेन यार मैंने आपके साथ सिंगल एंट्री सॉल्व किया था, सिंगल एंट्री 14 मार्क्स के लिए आया। मतलब अगर आप देखोगे तो आपको कोई भी 7 में से 5 सॉल्व करने, second third and fourth easily आप टैकल कर सकते थे। ये क्वेश्चन नंबर 5 आपको पूछा गया था रिटायरमेंट के बारे में। रिटायरमेंट के बहुत सारे सम्स हमने क्लास में कर रखे। अगर कोई बच्चा पार्टनरशिप छोड़ के गया रहेगा दिक्कत नहीं है, पहले 3 क्वेश्चन उन्होंने सॉल्व कर रखे अच्छी तरीके से। पार्टनरशिप का यहाँ पे रिटायरमेंट का सवाल आपको पूछ लिया गया था। क्वेश्चन नंबर 6 में आपको क्या पूछ लिया था, ब्रांच अकाउंटिंग का सवाल पूछ लिया था। ये सिंपल सिंपल आपको ब्रांच अकाउंट शो करना था। उसके बाद सर देखो ये आपका ब्रांच स्टॉक था, ब्रांच डेटर्स था, यानी कि आपका दूसरा वाला मेथड था। अगर आपको याद रहेगा सेकंड वाला मेथड जो मैंने आपको करवाया था। इंश्योरेंस क्लेम का सवाल आ गया था भाई साहब, एकदम सिंपल सिंपल मैंने इंश्योरेंस क्लेम भी आपको पूरा करवा रखा था। ये आपको एक सवाल आ गया था। उसके बाद आपको ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एएस 10, ये आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के लिए सवाल पूछ लिए थे। इन्वेंट्री का सवाल था ऊपर वाला, और नीचे वाला आपका किसका था, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 का। ये आपको एएस 12 के ऊपर सवाल पूछ लिया था। बैड डेट्स वाला सवाल था, एंड लास्ट वाला आपका था पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन क्या है वो एक्सप्लेन करो। ये आपका सिंपल सिंपल सवाल था। मतलब paper overall was very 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 easy. अगर आप लोगों ने ठीक से पढ़ाई किया रहेगा ये पेपर आपके लिए आराम से आप 85 अबव अटेम्प्ट करके आ सकते हो। तो ये मेरे तरफ से था एमसीक्यू डिस्कशन आपका। बाकी का पू-, पूरा का पूरा पेपर का सोल्यूशन भी हम लोग बहुत जल्दी हमारे चैनल पे AKASH AGARWAL CLASSES के लिए क्या आने वाले। ऑलरेडी हमने लॉ का पेपर, ओएमएसएम का पेपर अपलोड कर रखा है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा तो do like the video, do share with your friends, and दूसरा चीज कमेंट सेक्शन में मेरे को ये जरूर बताना आपको कितने मार्क्स आ रहे हैं। तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care and all the best for your next papers. अच्छे तरीके से आप पास होंगे। Thank you so much, bye bye, take care.